सिनमा का इश्ख, अनुवान तो अजब हवस खेज है, लेकिन अफसोस कि इस मस्मून से आपकी तमाम तवक्वात मजरू होंगी, क्यूंकि मुझे इस मस्मून में कुछ दिल के दाव दिखाना मक्सूद है। आजकल हमारे दोस्त मिर्जा साहिब की महरबानियों के तुपए, सिनमा गोया मेरी दुट्टी हुई रग बनकर रह गया है। जहां कहीं इसका नाम सुन पाता हूं, बास दर्णाप वाकियात की याद ताजा गुलाती है। अबल तो खुदा के फजल से हम कभी सिनमा वक्त पर नहीं पहुंचे हैं। और उसमें हमारी सुस्की वो जरा दखल नहीं। सारा फसूर हमारे दोस्त मिर्जा साहिब का है, जो कहने को तो हमारे दोस्त हैं, लेकिन खुदा शायद, कि इनकी दोस्ती से जितने नुकसान हमें पर चाहिए, किसी दुश्मन के एक लबज़ा खुदरत से भी बाहर होती है। जब कभी इस सिनमा जाने का एरादा हो, तो इनसे कह रखता हूँ, क्यों भी मिर्जा, अगले जुमराद सिनमा चलोगे न, इससे मेरी मुराद ये होती है, कि वो पहले से तैयार है, लेकिन वो जवाब में अजब कंद्रिन नाशनासे से परमाते हैं। अरे भई, चलेंगे क्यों नहीं, क्या हम इनसान नहीं, हमें तफ्रीक के जुरूरत नहीं होती, और फिर हमने तुम्हारे साथ कभी ऐसी बेमुरवती बढ़ती है, कि तुमने चलने का कहा हो, और हमने साथ ना दिया। इनकी इस तक्रीर के बाद मैं शुर्मिंदा सा हो जाता हूँ, थोड़े दिर खामोश रहता हूँ, फिर दभी आवाज मुन से कहता हूँ, के भई, अब के हो सका तो सिनेमा वक्त पर पहुंचेंगे, क्यों महीं? अब तुम्हारे बात आम तोर पर टाल दी जाती है, क्योंके सिंग का जमीर कुछ बेदार सा हो जाता है। छार क्र सिंगे से बारब पूचता है, कि भई आजखकर सिनेमा 6 바जे शुरू होता है। अरे भाई, मुझे यतिन है, कि 6 बचे शुरू होता है। भई तुम्हें यकीन है, ऊप्यैन के हमारे तिमाग क्यों मुझ्य मुफ्त में चाठ रहे हो। अब आप भी कहिए कि मैं क्या बोलूं। पर आपके दिन ठीफ चार बजे तैयार होकर उनके घर को रवाना हो जाता हूं। इस ख्याल से कि जल्दी जल्दी तैयार होकर उनके उनको लेकर सिनमा पहुत जाएं। लेकर जब दौलक खाने पहुशता हूँ तो आदम नादम सार, मर्दाने के थमाम कमरों में खुन जाता हूँ, हर खिड़की से जाकता हूँ, बार डेवडी से निकल कर इधर उधर देखता हूँ, बतस्तुर भू का आलम देखकर वापस कमरे में आकर बैठ जाता हूँ और अ मिर्जा, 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 इस ख्याल से के सो रहे थे तो जाग जाएं, अगर ना रहे थे तो हो सकता है कि खुस्व खाने से बाहर आगे हैं, लेकिन मेरी आवास मकान की खुस्वतों से कूंच कर वापस आ जाते हूँ, आखिर कार अड़े को पांच के करीब ज अखलाक और मतानत को बड़ी मुश्कित मद्दे नजर रखते हैं इसे पूछता हूँ क्यों हजरत आप अंदर ही थे मेरी आवाज आपने नहीं सुनी अच्छा तो ये तुम थे तुम थे लगा कोई और अच्छा तो चलना है के नहीं वह कहां मंद्दें खुदात सिनिमा नहीं जाना हाँ सिनिमा अच्छा सिनिमा एक कहूं जरूर कोई ऐसी बात है जो मुझे याद नहीं आदे तुम ने याद दिला दिया वरना मुझे रात भर उल्षन रहती तो पिर चलेंगे ही मैं सूच रहा था आज ज़रा कुपड़े बदर लें पता नहीं यह कंबख दोबी कपड़े भी लाया है यह यार इन दोबियों मत को इंतिजान करो अगर कतल इंसानी एक संभी जुर्म ना होता है तो मुझे इस वक्त जरूर सरजद हो जाता है लेकिन क्या करूं अपनी जवानी पर नहीं खाता हूं और सिरक इतना कह बाता हू कि मिर्जा भाई दिल्वा मुझ पर रहम करो मैं यहां सिन्वा जाने को आया हुई यार दोबियों का इंतिजान करने के लिए नहीं आया फड़े बत्तमीज हो तूं कौने छे बच्चों के और तूं जूकर तूं बैच्छे जाओ मिर्जा साहब के कपड़े पहने का सिलसला इतना तबीज है कि अगर मेरे अख्तियार में होता तो कानूं की रू से उन्हें कभी कपड़े उतार नहीं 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 देंगे मिर्जा आप घंटे बाद अपड़े पहने तश्रीफ लाते हैं एक पान हाथ में दूसरा मूं में मैं अभी उठ खड़ा होता हूं जो निकलकर मैं दर्वाजे तर पहुंचता हूं और रूम कर देखता हूं तो मिर्जा साहब आए बापे संदर जाता हूं मुक्सिक होने में घड़े कुछ कुरेज कर रहे होते हैं आड़े भाई चलो रही चल तो रहा हूं ऐसे बे क्या आफ़त है और तुम घर क्या रहे हो तम बादू ले रहा था पान के लिए तमाम रास्ते मिर्जा सहाब चेहल करनी फिरमाते जाता हूं मैं हर दो लमे बाद अपने आपको उनसे चार या पांच कदम आगे पाता हूं तर्स ये के चलता हूं से दुगनी रफदार पर हूं लेकिन पहुंचता उनी के साथ ही तर्वा रहा बाद जी गे तर्वाना तो बन करो कि या लिए लोग कहां जाओं कि रस्ता आदमी दिवार उस्ते तो दिखाई नहीं देता दो कदम आगे बढ़ता हूं तो सब्सक्राइब तो आख बुजानी के दिवार पर ठटिये रहती हैं तो देर के बार कि तारीकी में धुंदले से नक्ष दिखाई देने लगते हैं जहां जरा तारीक तरसा धपा दिखाई दे वहां समझता हूं कि खाली कुर्सी होगी हमीदा पुष्ट होकर उसका रुख करता हूं किसी के पाओं को भान किसी के टखनों को टक्रा खवातीन के खुटनों से दामन बचा कर आखिरकार किसी की गोद में जा बैठा हूं मिर्जा से कहता हूं कि मैना बगता था कर वक्त पर चलो खाना खाना को रुस्वा करवा दिया गदा कहीं का इस शगुफता ब्यानी के बाद मालू होता है कि जो साह बराबर बैठे है वो मिर्जा साहब नहीं को और बुजग है कि तरफ मतवज्य हूं और समझने की कोशिश करूं तो उसकदर समझाता है कि मर्द और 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 जो परदे पर बगलगीर नजर आते हैं ये शायदे दूसरा कुछ चाहते हूं अब इंतजार करता हूं कि कुछ लिख्था हुआ आये तो मौमदा खुले कितने में सामने वाली कुछी पर बैठे वे हदरत एक वसी और खरार अंगडाई लेते हैं जब अंगडाई समेट लेते हैं तो सर पुजाने लगते हैं इस अमल के बाद वो बाजू को सर से नहीं एटाते बलके बाजू को खमीदा रखते कुछ दिखाई नहीं देता तो मैं अपने मजबूरां सर को नीचे करके चाइदानी के इस दस्टे के बीच में से अपनी नज़र के ये रास्ता बना लेते हैं मेरे बैठने के अंदास से कुछ यू मालूम होता है कि शायट जिकेट भी ये बगएर अंदर भुसाएं लेते हैं बुढ़। जूब देखाईर के बात ईनको अपनी कुर्सी के नशिस पर कोई मैं पिस्टू महसूस होता है तो ंज़रत बाईं न से उचचे होकर बाईं की तरफ जुख जाते है तो मैं भी बाईं की तरफ जुख जाते हैं एक दो लम्हों बाद वो मच्छे विज्रत करके दूसरी तरफ से ना गाते हैं तो हम दोनों फिर से पैसरा बदनी तुमाम शाम ये दिल लगी युही जाई रही तो दाएं तो में बाएं वो बाएं तो में दाएं अन्य क्या मालूं कि अंधेरे में पीछे क्या खेला दाएं दिल में आता है कि अगले दर्जे की टिकेट लेकर उनके आगे जा बैठू और कहूं के ले बेटा आप मैं देखता हूं तो कैसे फिल्म देखता है यार तुमसे निचला नहीं बैठा जाता क्या अब साथ लाई हो तो फिल्म तो देखने दो इसके बाद मुस्से में आकर रहां कि बंद कर लेता हूं गतल अम्द जहर खुराइन और तुद्खुशी मामलार पर बोर कितने लखाता है दिल में कहता हूं कि ऐसी कि तैसी इस फिल्म तो सौस और कसमे खाकों क्राइं तो फिर ना आओंगा अगर आया भी तो इस मन्हूस मिर्जा को पने साथ भी लाँगा अपनी निशिस्ट पर तमाम वक्त उचलता रहूंगा उची दुर्रे वाली पगड़ी पहनगा रहूंगा और इस मिर्जा के पास तखना भटकोंगा लेकिन इस दिल का क्या करूंगा कि अगले हफ़ते फिर किसी अच्छी फिल्म का इश्कार देख पातां तो सीदा मिर्जा के पास जाता हूं और गुफ्तुकू का सिलसिला फिर नहीं से शुरू होता है क्योंवे मिर्जा अग्मी जुमिरा सिनेमा चलो गया